हेलो बच्चा लोग, तो next question, तो second question अपना 2001 का ये वाला question, chemical kinetics का, pyq advance का, तो इस बार ही बोला गया, if i is the intensity of the absorbed light and c is the concentration of ab for the photochemical process, तो lhs का concentration है c, the rate of formation, अब एक बात बताईए, rate का expression क्या होता है, हमारे chemical kinetics के logic से, chemical kinetics के logic से rate का expression होता है, k into concentration, जो की ab का c है, to the power order, अब order तो 0 भी हो सकता है, 1 भी हो सकता है, 2 भी हो सकता है, मतलब rate concentration पे depend कर भी सकता है, और नहीं भी कर सकता है, ठीक है, the rate of formation of ab is directly proportioned to, और i is the intensity, तो हम लोग photochemical जो पढ़ते थे, उसमें याद होगा, उसमें बताया गया था, कि ज्यादा intensity मतलब क्या होता है, कि ज्यादा packets of light आ रहे हैं, ये one packet, ये दो packet, है ना, ये तीसरा packet, तो ज्यादा packet आएंगे, तो क्या होगा, ज्यादा electrons निकलते थे, photoelectric effect में भी, तो intensity से क्या होता है, क्या reaction में फरक पढ़ता है, हाँ, electron ज्यादा तो reaction भी ज्यादा, तो कहीं ना कहीं, intensity से तो proportional हई, rate of reaction की, भईया ज्यादा करते हैं वो भी करते हैं और ऐसे fact की बात यह है कि photo chemical processes जो होता है उनका जो rate है वो intensity पेडिमेंट होता है तो उसे साब से यह factual है और थोड़ा सा previous knowledge से अगर करें तो concentration क्यों नहीं टिक करेंगे वो हम लोग बता पा रहे हैं क्यों C क्यों नहीं होगा है ना इस directly proportion to C क्यों लिखा हुआ है फिर यह C square भी हो सकता था C cube भी हो सकता था है ना not proportional to C भी हो सकता था हमें तो नहीं पता है कौन सा order है तो इसलिए अपन ऐसा नया question आता है तो इस approach से करेंगे कि concentration का तो 0,1,2 सा हो सकता है anti-unless हमें नहीं पता है कि photochemical process order 1,2,3 यह क्या है तो वैसे fact की बात ही है कि यह सिर्फ intensity पे डिबन करता है photochemical process का जो लेट है वो intensity पे डिबन करेगा ठीक है ओके बाइबरीबडी